हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ लिटरेचर पर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के famous play arms and the man से एक क्विज लेकर आया हूं, जिसमें टोटल 50 क्वेश्चंस हैं और हर क्वेश्चन के साथ चार ऑप्शंस भी दिए हुए हैं, जिनमें से आपको सही आंसर चुनना है। लेकिन इसके लिए आपको केवल 10 से 15 सेकंड का ही समय मिलेगा, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा समय मैंने दिया तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी और बोरिंग हो जाएगा। तो आइए चलिए देखते हैं आपको कितने मार्क्स मिलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, near what is the Petkoff's house situated, यानी किस चीज़ के पास पेटकॉफ का घर स्थित था। तो इसके चार ऑप्शंस हैं, जिसमें से सही जवाब है the Dragoman pass. Next question, Raina's father holds what rank in the Bulgarian army, यानी जो बुल्गारिया की सेना थी उसमें रैना के पिता किस रैंक पर थे। सही जवाब है major. Next question, what does Louka tell Raina in the opening scene of the play, यानी प्ले के ओपनिंग सीन में लूका रैना से क्या कहती है। और इसका सही जवाब है how to close the window without locking it entirely shut. Next question, to whom is Louka engaged, यानी लूका की एंगेजमेंट किसके साथ हुई थी। और चार ऑप्शन हैं जिसमें से सही जवाब है, सॉरी एंगेजमेंट कहना सही नहीं होगा, एंगेज थी मतलब किसके साथ जो है उसका ये था कि इसकी शादी किसके साथ होगी, जिसका सही जवाब है निकोला, जो कि उसी घर में एक नौकर था। From where does Bluntschli hail, यानी कि ब्लंचली किस जगह को बिलोंग करता था, वो कहाँ का रहने वाला था। और इसका सही जवाब है स्विट्जरलैंड, वो एक स्विस था। Next question, whose picture does Raina keep in her room at the start of the play, यानी रैना के कमरे में किसकी पिक्चर या किसकी फोटो लगी हुई थी। और इसका सही जवाब है सर्जियस की। Catherine has what installed in the Petkoff house, जो कैथरीन थी मिसेस पेटकॉफ, उन्होंने पेटकॉफ हाउस में क्या इंस्टॉल कराया हुआ था। तो इसका सही जवाब है an electric bell for the servants. उन्होंने सर्वेंट्स के लिए इलेक्ट्रिक बेल लगाई हुई थी क्योंकि उनका मानना था कि जो संभ्रांत घर के लोग होते हैं, जो अच्छी फैमिलीज होती हैं, उनमें नौकरों को चिल्लाकर नहीं बुलाया जाता है, बल्कि बेल बजाई जाती है जिसे सुनकर सर्वेंट आ जाते हैं। The Serbs are allied with members of which empire, यानी जो सर्ब्स लोग थे वो किस अंपायर के मेंबर्स से जुड़े हुए थे। और इसका सही जवाब है ऑस्ट्रियन अंपायर। ऑस्ट्रिया यूरोप का एक देश है, आप इसे ऑस्ट्रेलिया से कंफ्यूज मत करिएगा क्योंकि हम लोग जहाँ रहते हैं यहाँ ऑस्ट्रेलिया बहुत पॉपुलर है क्रिकेट की वजह से, लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया है।
Next question, Bluntschli ask Raina to let him do what when he is in her room, यानी ब्लंचली ने क्या कहा था रैना से कि वो उसे क्या करने दे, और इसका सही जवाब है sleep. The play might not be described as of which subgenre, यानी इस प्ले को नीचे जो चार सब जीनर दिए गए हैं उनमें से किस कैटेगरी के अंतर्गत नहीं आता है, यानी इनमें से कौन सा वो कैटेगरी है जिसमें ये प्ले नहीं आता है। तो इसका सही जवाब है मेलोड्रामा। मेलोड्रामा मतलब मेलोड्रामेटिक, यानी मेलोडी और ड्रामा दोनों चीज़ जिसमें इन्वॉल्व हो, तो ये प्ले मेलोड्रामा के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why has Sergius resigned his army commission, यानी अपने आर्मी कमीशन से सर्जियस ने क्यों रिजाइन कर दिया था। तो इसका जवाब है he is angry, he will never be promoted, क्योंकि उसका प्रमोशन नहीं हो रहा था जिस बात से वो नाराज था। Why does Petkoff do instead of using the electric bell to call the servant, तो क्या करते थे मिस्टर पेटकॉफ जो इलेक्ट्रिक बेल थी उसको बजाने के बजाय सर्वेंट को बुलाने के लिए, तो वो येल करते थे, यानी कि वो चिल्ला कर बुलाते थे। अगला क्वेश्चन है, what do Raina and Catherine lend Bluntschli, यानी कि ब्लंचली को रैना और कैथरीन ने क्या दिया था, और इसका सही जवाब है कोट। उन्होंने ब्लंचली को एक कोट दिया था और वो कोट मिस्टर पेटकॉफ का था, जिससे कि इस कोट को पहन के ब्लंचली वहाँ से चला जाए और कोई पहचान ना पाए कि वो कौन है, लोग सोचें कि ये मिस्टर पेटकॉफ जा रहे हैं, उसके ऊपर ध्यान ना दे कोई। What is the physical evidence that Raina has feelings for Bluntschli, इस बात के क्या फिजिकल एविडेंस थे या सबूत थे कि रैना जो है उसके मन में ब्लंचली के लिए फीलिंग्स हैं, और इसका सही जवाब है a picture of herself on which Raina has written a note. जब रैना ने वो कोट दिया था ब्लंचली को तो उसकी पॉकेट में उसने अपनी एक फ़ोटो भी रख दी थी जिस पर उसने कुछ लिखा भी हुआ था। Next question, the play is written in which form, यानी इस प्ले को किस फॉर्म में लिखा गया है, और इसका सही जवाब है प्रोज, इसे प्रोज में लिखा गया है। What does Bluntschli help Sergius and Petkoff with, यानी कि ब्लंचली जो था वो सर्जियस और पेटकॉफ की किस चीज़ में उसने मदद की थी या कर रहा था, तो इसका सही जवाब है मूवमेंट ऑफ रेजिमेंट्स, जो आर्मी रेजिमेंट्स थी उनके मूवमेंट में उसने मदद की थी। What makes Sergius charge successful, Sergius ने जो चार्ज किया था यानी जो हमला किया था वो किस वजह से सक्सेसफुल हो गया था, तो इसका जवाब है lack of Serbian ammunition. Ammunition का मतलब होता है गोला बारूद, तो जो सर्बियन सेना थी उसके पास गोला बारूद नहीं था और इस वजह से सर्जियस का ये जो चार्ज था ये सफल हो गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है to whom does Louka get engage यानी कि लूका जो थी वो किससे एंगेज थी, यानी किससे उसकी शादी होने वाली थी? और इसका सही जवाब है सर्जियस से। ये प्ले के लास्ट की बात हो रही है, ठीक, कि किससे उसकी एंगेजमेंट हुई थी और उसकी एंगेजमेंट प्ले के लास्ट में सर्जियस से हो जाती है, जबकि पहले ऐसा तय रहता है कि उसकी शादी होगी जो उनका एक दूसरा नौकर था निकोला, लेकिन लास्ट में उसकी एंगेजमेंट होती है सर्जियस से। तो इसमें आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। What job does Nicola earn at the end of the play, यानी प्ले के एंड में निकोला को क्या जॉब मिल जाती है? तो इसका सही जवाब है मैनेजर ऑफ अ होटल, उसे होटल में मैनेजर की जॉब मिलती है। What is revealed about Bluntschli in act three, यानी एक्ट थ्री में ब्लंचली के बारे में क्या रिवील होता है, यानी क्या पता चलता है? तो इसका सही जवाब है his father was enormously wealthy, उसके पिता जो थे वो बहुत ही ज़्यादा अमीर थे। असल में उनके पिता की डेथ हो जाती है जिसकी खबर आती है ब्लंचली के पास, और ये भी पता चलता है कि उनकी होटल चेन थी, और इससे ये भी मालूम होगा कि वो बहुत वेल्दी है। इसी में से निकोला को भी जॉब मिल जाती है। What does the Petkoff family brag about, यानी पेटकॉफ फैमिली जो थी वो किस बात पर घमंड करती थी? तो इसका जवाब है देयर लाइब्रेरी, उनके घर में एक लाइब्रेरी थी जिसका उन लोगों को बड़ा घमंड था या बड़ा अभिमान था। Next question, what is Louka willing to do to the Petkoffs to advance her own social status, यानी लूका जो उनकी नौकरानी थी वो क्या करना चाहती थी पेटकॉफ्स के साथ जिससे कि वो अपने सोशल स्टेटस को एडवांस कर सके, यानी कि और ऊंचा उठा सके। तो इसका जवाब है use their secrets against them after spying on them, यानी कि लूका जो थी वो अपने ये जो पेटकॉफ फैमिली है उसके जो मालिक हैं उनकी वो जासूसी करती थी, उनकी बातें छुप कर सुनती रहती थी और वो चाहती थी कि वो उनके सीक्रेट्स को जान जाए जिससे वो उनका इस्तेमाल करके अपनी सोशल स्टेटस को ऊंचा उठा सके। What does Sergius do to Louka when they speak privately, यानी सर्जियस जो लूका के साथ क्या करता है जब वो दोनों आपस में अकेले में बात करते रहते हैं? तो इसका जवाब है हर्ट्स हर रिस्ट, उसकी कलाई में चोट पहुंचाता है क्योंकि वो उसके कलाई को पकड़ लेता है, वो उसके साथ फ्लर्ट करता रहता है। Next question, what does the play end in a flurry of, यानी कि ये प्ले जो है वो लास्ट में जल्दबाजी में किस चीज़ के साथ ख़त्म हो जाता है? तो इसका जवाब है एंगेजमेंट्स। यहाँ पर दो एंगेजमेंट होती हैं और उसी के साथ ये प्ले ख़त्म हो जाता है।
Which of the following is not a symbol in the play, यानी कि ये जो चार ऑप्शन है इनमें से किस चीज़ का इस्तेमाल एक सिंबल के रूप में नहीं किया गया है? तो इसका सही जवाब है द ड्रैगोमन पास, ये एक जगह थी, इस वजह से इसका इस्तेमाल सिंबल के रूप में नहीं किया गया है। बाकी तीनों का इस्तेमाल सिंबल के रूप में किया गया है। Who is standing on the balcony at the play's opening, यानी जब ये प्ले शुरू होता है तो उस समय कौन बालकनी पर खड़ा था? तो इसका सही जवाब है Raina. Next question, what country does the play takes place in, यानी ये जो प्ले है वो किस कंट्री में प्ले है, यानी कहाँ पर जो है किस सेटिंग में ये प्ले हुआ है? तो इसका सही जवाब है Bulgaria. Next question, which of the following sits on the top of Raina's chest of drawer, यानी कि रैना को जो ड्रॉर था उसमें क्या चीज़ रखी होती है उसके टॉप पे? और इसका सही जवाब है paperback novels. Next question, in the first act who enters the room to deliver news to Raina, यानी फर्स्ट एक्ट में रैना के रूम में कौन आता है उसे न्यूज़ देने के लिए, कोई खबर देने के लिए? और इसका सही जवाब है उसकी माँ कैथरीन आती है, जो कि उसे युद्ध के बारे में बताती है और बताती है कि सर्जियस ने बहुत बहादुरी दिखाई है लड़ाई में। Who is Sergius, यानी कि सर्जियस कौन है? सर्जियस रायना का फियांसे है, यानी उसका मंगेतर है, उसके साथ उसकी एंगेजमेंट हुई है। What supposedly heroic things has Sergius done, यानी कि सर्जियस ने कौन सी सपोजली हीरोइक चीज़ या कौन सा बहादुरी का कारनामा किया था? तो इसका जवाब है कि lead a cavalry charge. Cavalry बोलते हैं सेना के घुड़सवार दस्ते को, जिसमें घोड़े पर बैठकर सैनिक जाते हैं। तो उसने ऐसे एक कैवलरी चार्ज को लीड किया था। Next question, who express dismay about the cruelty of war. Dismay का मतलब होता है बेचैनी या निराशा। तो कौन जो है निराशा व्यक्त करता है वॉर में होने वाली क्रुएलिटी के बारे में? तो इसका सही जवाब है Raina. Next question, in act one what does Louka tell Raina and Katherine should be done, यानी कि लूका रैना और कैथरीन को क्या कहती है एक्ट वन में कि क्या किया जाना चाहिए? तो इसका सही जवाब है फैशन विंडोज, यानी कि खिड़कियों को बंद कर देना चाहिए, ऐसा वो कहती है।
What does Bluntschli use as a weapon against Raina यानी रैना के विरुद्ध वेपन के रूप में किस चीज़ का इस्तेमाल करता है ब्लंचली जब वो उसके रूम में आता है, वो अकेले रहती है। और इसका सही जवाब है एक क्लोक। क्लोक मतलब गाउन या कोई ओढ़े जाने वाला चीज़, तो कपड़ा। तो वो क्लोक का इस्तेमाल करता है। वो कहता है कि अगर तुम इस समय ऐसे कपड़े में बाहर के लोग तुम्हें आकर देखेंगे तो वो क्या सोचेंगे, तो इसलिए तुम शोर ना मचाओ जिससे कोई भी यहाँ पर ना आए। तो वो इस तरह से अपने आप को बचाता है। Next question, where does Bluntschli hide? यानी ब्लंचली जो है वो किस जगह पर छिपता है? तो इसका सही जवाब है बिहाइंड द कर्टेन्स, वो पर्दों के पीछे छुपता है। What nationality is Bluntschli? यानी ब्लंचली किस नेशनैलिटी का है, किस देश का वो रहने वाला है? तो वो स्विस है, यानी कि स्विट्जरलैंड का रहने वाला है। What does Bluntschli accidentally leave on the ottoman when hiding? यानी जिस वक्त ऑटमन पर वो क्या छोड़कर चला जाता है जिस समय वो छुपता रहता है? तो सही जवाब है इसका his pistol. वो अपनी पिस्टल वहाँ एक तख्त या दीवान रहता है जिसे ऑटमन बोलते हैं इंग्लिश में, तो उसको, उस पर वो अपनी पिस्टल गलती से छोड़कर चला जाता है। Who realizes Raina is hiding an enemy soldier? यानी किसे इस बात का एहसास होता है कि रैना वास्तव में एक एनिमी सोल्जर को छुपा रही है? तो इसका सही जवाब है लूका को, जो कि उनकी नौकरानी रहती है। Next question, what does Bluntschli compare a cavalry charge to? यानी ब्लंचली जो है वो कैवलरी चार्ज को किस चीज़ से कंपेयर करता है जो कि सर्जियस ने किया था, जो कि उसका बहादुरी कारनामा माना जा रहा है? Peas being thrown at a window. Peas मतलब मटर के दाने, तो जिस तरह मटर को फेंक दिया जाए विंडो के ऊपर, वैसे ही उसने कंपेयर किया है इस कैवलरी चार्ज से। What literary character does Bluntschli compare Sergius to? यानी कि ब्लंचली ने सर्जियस को किस लिटरेरी कैरेक्टर से कंपेयर किया था? तो इसका सही जवाब है Don Quixote. Next question, why does Bluntschli refuse to leave when Raina tries to kick him out? यानी उसे सैनिकों से बचा लेने के बाद जब रायना उससे कहती है कि अब तुम यहाँ से चले जाओ, उसे बाहर निकालना चाहती है अपने रूम से, तो ब्लंचली क्या जवाब देता है, वो क्यों रिफ्यूज़ कर देता है, क्यों मना कर देता है वहाँ से जाने से? और इसका सही जवाब है ही is exhausted, क्योंकि वो बिल्कुल एग्जॉस्ट हो गया था, बहुत ज़्यादा थक गया था और वो सोना चाहता था, तो इसीलिए उसने मना कर दिया कि वो नहीं जाएगा। How does Bluntschli climbs up to Raina's window? यानी कि ब्लंचली किस तरह से रैना की विंडो तक चढ़कर पहुंचता है? तो इसका सही जवाब है Up a drain pipe. वो एक ड्रेन पाइप के सहारे चढ़कर विंडो से उसके कमरे में पहुँच जाता है। Next question, what is Raina's nickname for Bluntschli? यानी रैना ने ब्लंचली को क्या निकनेम दिया था? और इसका सही जवाब है the chocolate cream soldier. Next question, what does Catherine find to help Bluntschli? Sorry, who does Catherine find to help Bluntschli? यानी कैथरीन क्या पाती है कि ब्लंचली की मदद कौन कर रहा है? तो इसका सही जवाब है कि कैथरीन खुद को ही पाती है कि वो मदद कर रही है ब्लंचली की। Next question, what happens while Raina leaves to find her mother? यानी कि क्या होता है जब रैना यहाँ पर ब्लंचली को अपने बेडरूम में छोड़कर अपनी माँ को ढूँढने जाती है? तो जब वो लौट के आती है तो वो देखती है कि ब्लंचली जो है वो सो गया है। Next question, when does the play take place? ये प्ले किस समय हुआ था, किस साल में हुआ था? 1885 की सेटिंग है ये, 1885 में ये प्ले हुआ था। What does Catherine Petkoff wear on all occasion? यानी कैथरीन पेटकॉफ जो थी वो हर ओकेजन में क्या कपड़े पहनती थी? और इसका सही जवाब है a tea gown. What does Raina boast her house has? ये रैना जो है वो किस बात पर बोस्ट करती हैं, किस बात पर घमंड करती हैं कि उनके घर में ऐसी क्या चीज़ थी जिस पर उन्हें घमंड था? और इसका सही जवाब है ए लाइब्रेरी। इन लोग को लाइब्रेरी पर बहुत घमंड था। How long has Bluntschli been under fire for? यानी कि ब्लंचली जो है वो कितने दिनों से इस लड़ाई में इधर से उधर भाग रहा था? और इसका सही जवाब है थ्री डेज, वो तीन दिनों से भाग रहा था। Why was Sergius charge successful? और सर्जियस का चार्ज क्यों सक्सेसफुल था? और इसका सही जवाब है the Serbians had the wrong cartridges, यानी कि जो सर्बियन सेना थी उसके पास सही कार्ट्रिजेस नहीं थे। असल में उनकी जो कारतूस गोला बारूद वगैरह था वो बदल गया था चॉकलेट्स से और खाने पीने के सामान से। इसी वजह से उन लोगों ने इस चार्ज को सही तरीके से उन लोग टैकल नहीं कर पाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट नहीं सॉरी, आपके 50 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। तो अब आप हमें बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। और दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। और आज के लिए बस इतना ही।